Hello friends, welcome back to my channel NITU'S COOKING HUB. इस बढ़ती गर्मी में मैं आज आपके लिए लेके आई हूँ ठंडा ठंडा और एकदम क्रीमी रोज़ मिल्क sharbat की रेसिपी। इसे बनाना बहुत आसान है और सिर्फ एक गिलास sharbat आपको पूरी तरह से तरोताज़ा कर देगा। तो आइए इस sharbat की रेसिपी को बनाते हैं। रोज़ मिल्क sharbat बनाने के लिए यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई धो के डाली है जो कि गीली है और अभी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक लीटर फुल फैट मिल्क। तो कढ़ाई अगर सूखी है तो आप उसमें थोड़ा सा पानी ऐड करके ही दूध डालें ताकि आपका दूध चिपके नहीं। और अभी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक कप पानी ताकि जो हमारा sharbat बने वो बहुत ज़्यादा गाढ़ा ना बने, उसकी कंसिस्टेंसी एकदम परफेक्ट हो। अभी हम दूध को मीडियम हाई फ्लेम पे अच्छे से एक उबाल आने देंगे। इसे हमें जलाना भी नहीं है, ये ऐसा नहीं करना है कि हम इसे रबड़ी की तरह अच्छे से उबालेंगे ताकि ये गाढ़ा हो। हम इसमें एक ऐसी चीज़ मिक्स करेंगे जिससे हमारा sharbat परफेक्ट एकदम क्रीमी और हल्का सा गाढ़ा बनेगा। और अभी मैंने यहाँ पे लिया है आधी कटोरी दूध, ये नॉर्मल दूध है। और इसमें मैं ऐड कर रही हूँ दो बड़े चम्मच वनीला कस्टर्ड पाउडर। इससे जो हमारा sharbat बनेगा वो एकदम क्रीमी बनेगा और टेस्ट भी काफ़ी अच्छा आएगा। ये आपको मार्केट में ईजिली अवेलेबल है, बहुत ही आसानी से किसी भी ग्रॉसरी शॉप पे मिल जाएगी फ्रेंड। तो यहाँ पे देखिए, इसे हमें गर्म दूध में बिल्कुल भी मिक्स नहीं करना है। और अभी मैंने इसे मिक्स कर लिया और अभी हम इसे एक साइड पे रख देंगे। और यहाँ पे मैंने लिया है दो बड़े चम्मच सब्जा सीड। तो सब्जा सीड बहुत अच्छी होती है गर्मी के लिए, ये हमारे शरीर को ठंडक पहुँचाती है। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड, ये कुछ इस तरह की होती है। आप चाहे तो नॉर्मल sharbat में भी इसे डाल के रोज़ में इस्तेमाल कर सकते हैं गर्मियों के दिन में। और अभी हम इसमें डाल देंगे आधा कप पानी और इसे अच्छे से मिक्स करके साइड पे रखेंगे। दस मिनट में ये अच्छे से फूल जाती है। और यहाँ पे देखिए फ्रेंड, ये जो हमने दूध रखा था बॉयल होने के लिए, ये अच्छे से उबल चुकी है। तो बस हमें इसमें एक ही उबाल आने देना है और अभी हम इसमें ऐड कर देंगे चीनी। तो यहाँ पे मैंने इसमें ऐड किया है वन थर्ड कप चीनी। तो चीनी हम पहले बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे फ्रेंड, क्योंकि हम rose syrup इस्तेमाल करेंगे, वो भी मीठी होती है। तो यहाँ पे चीनी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। और अभी जो हमने कस्टर्ड का घोल तैयार करके रखा था वो हम दूध में डालेंगे और लगातार चलाते हुए इसे उबालेंगे। तो यहाँ पे इसे आप इस तरह से थोड़ा-थोड़ा करके डालें और कंटिन्यू इस तरह से मिक्स करते रहें, नहीं तो आपके दूध में गुठलियाँ पड़ सकती हैं फ्रेंड। और बस इसे मिक्स करते हुए हम तीन से चार मिनट इसे पका लेंगे। और यहाँ पे देखिए फ्रेंड, दो से तीन मिनट हो चुके हैं और ये हल्का सा गाढ़ा दिख रहा है। तो ये जब ठंडा हो जाता है तो ये और ज़्यादा गाढ़ा हो जाता है। तो अभी मैंने इसे तीन से चार मिनट पका लिया और मैं इसे एक साइड पे रख दूँगी ताकि ये पहले रूम टेम्परेचर पे आ जाए। उसके बाद हम इसे फ्रिज में रख के अच्छे से ठंडा करेंगे। और यहाँ पे जब तक दूध ठंडा हो रहा है तब तक यहाँ पे मैंने गैस स्टोव पे कढ़ाई डाल दी है, उसमें पाँच सौ एम एल पानी डाला है।
पानी में अच्छे से उबाल आ चुकी है तो इस टाइम पे मैंने लिया है ये हाफ कप साबूदाना। तो यहाँ पे ये बारीक वाला साबूदाना है, मैं इसमें ऐड कर दूंगी और इसे पाँच से छः मिनट पकने दूंगी। ये साबूदाना बहुत जल्दी पक जाता है। अगर आपके पास थोड़ा मोटा वाला साबूदाना है तो आप उसे भी sharbat में इस्तेमाल कर सकते हैं। और यहाँ पे मैं इसे अच्छे से पकने दूंगी। आप देखेंगे थोड़ी देर में ही ट्रांसपेरेंट हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए कुछ दाने ट्रांसपेरेंट हो चुके हैं, थोड़े थोड़े से वाइट दिख रहे हैं। तो जब हम इसे छन्नी में इस तरह से छान लेंगे तो थोड़ी देर में वो खुद ही ट्रांसपेरेंट हो जाता है। तो अभी मैंने इसे छन्नी में छान लिया और आप देख सकते हैं कि ये पूरी तरह से ट्रांसपेरेंट दिख रही है। तो अभी हम इसे थोड़े से नॉर्मल पानी से अच्छे से धो लेंगे ताकि इसका सारा स्टार्च निकल जाए और इस तरह से छान के एक साइड पे हम रख लेंगे। और अभी यहाँ पे देखे फ्रेंड, जो दूध था वो नॉर्मल हो चुका था तो मैंने उसे फ्रिज में रख दिया था और दूध यहाँ पे ठंडा हो चुका है और दूध में अच्छी सी मलाई भी आई है। तो इस टाइम पे मैंने हैंड विस्क से इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है ताकि जो हमारा दूध है वो और ज़्यादा क्रीमी हो जाए। तो यहाँ पे देखे फ्रेंड, दूध मिक्स हो चुका है। तो इस टाइम पे जो हमने साबूदाना बना के रखा था वो मैं इसमें चार से पाँच चम्मच ऐड कर रही हूँ। अगर एक्स्ट्रा है तो आप उसे अलग कर लें। इसी के साथ में जो हमने सब्जा सीड को रखा था भीगने के लिए वो भी भीग के इतनी बड़ी बड़ी हो चुकी है। तो ये भी हम दो से तीन चम्मच इसमें ऐड करेंगे। तो साबूदाना और सब्जा सीड आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं फ्रेंड। साथ में मैंने यहाँ पे वन फोर्थ कप लिया है rose syrup. तो rose syrup आप किसी भी ब्रांड का इस्तेमाल कर सकते हैं फ्रेंड, या फिर rooh afza भी आप डाल सकते हैं। ये मार्केट में बहुत ही आसानी से मिल जाती है। और यहाँ पे देखें मैं इसे मिक्स कर दूंगी और मिक्स करने के साथ ही आप देख सकते हैं कितना प्यारा सा कलर इसका आ रहा है। तो यहाँ पे इसमें मैंने कोई भी फूड कलर का इस्तेमाल नहीं किया है। sharbat को मिक्स करने के बाद मैंने यहाँ पे थोड़े से ड्राई फ्रूट्स लिए हैं, थोड़े से काजू, पिस्ता और बादाम को बारीक टुकड़ों में कट कर लिया था और थोड़ा थोड़ा हम sharbat में ऐड कर देंगे ताकि हम जब sharbat पिए तो हल्का सा क्रंच भी आए। साथ में मैंने यहाँ पे ऐड की है दो से तीन चम्मच टूटी फ्रूटी। तो ये मेरे घर में अवेलेबल था इसलिए डाल रही हूँ फ्रेंड, ये पूरी तरह से ऑप्शनल है, आप चाहें तो फ्रेश फ्रूट भी ऐड कर सकते हैं। और अभी हमारा sharbat पूरी तरह से रेडी है। तो इसे और ज़्यादा ठंडा और रिफ्रेशिंग बनाने के लिए मैंने थोड़े से आइस क्यूब इसमें ऐड कर दिए हैं। और अभी हम sharbat को सर्व करेंगे तो उसके लिए मैंने ग्लास में एक एक चम्मच सब्जा सीड डाल दिया है, साथ में थोड़े से टूटी फ्रूटी ऐड कर दिए हैं। और बस हम ग्लास में sharbat डाल देंगे और थोड़े से ड्राई फ्रूट से इसे गार्निश कर देंगे। यहाँ पे मैंने थोड़े से चेरी ऐड किए हैं और थोड़े से rose syrup भी डाले हैं। तो ये पूरी तरह से ऑप्शनल है फ्रेंड कि आप किस तरह से सर्व करना चाहते हैं। और ये हमारा ठंडा ठंडा रोज़ मिल्क sharbat पूरी तरह से रेडी है और आप देख के ही समझ सकते हैं फ्रेंड कि ये कितना टेस्टी और यमी दिख रहा है। तो आप इस गर्मी इस sharbat की रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। रेसिपी पसंद आए तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें फ्रेंड। साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि मेरे आने वाले हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thanks for watching.